स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को हमारे Prerana tv Channel के तरफ से भी दीदी नमस्कार। अगर अभी तक आपने हमारे preranatvchannel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दीदी जल्द ही सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि आप सभी को डे एन आर एल एम से जुड़ी उसके साथ साथ केंद्र सरकार के द्वारा जो भी योजना चलाई जाएगी सबसे पहले दीदी आप सभी को अवगत कर दिया जाएगा। तो प्लीज़ आप हमारे preranatvchannel को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अगर दीदी आप पहले से ही डे एन आर एल एम में जुड़ी हैं तो आपसे निवेदन है कि प्लीज़ दीदी आप लोग पंचसूत्र का पालन करना बिल्कुल ना भूलें। साप्ताहिक बैठक, साप्ताहिक बचत, आंतरिक उधार, समय से ऋण वापसी, लेखा जोखा, इन पंचसूत्रों का करें पालन और अपने समूह को रखें सक्रिय, क्योंकि सक्रिय समूह को ही योजनाओं का लाभ दिया जाता है और वरीयता भी मिलती है। तो चलिए दीदी ज़्यादा ना बात करते हुए मेन टॉपिक की तरफ आते हैं, जैसा कि आपने हमारे थंबनेल में देखा है। जी हाँ, आज हम बात करेंगे आजीविका सखी के बारे में। जी हाँ, आजीविका कैडर, कृषि सखी, पशु सखी, उद्योग सखी। जी हाँ, आजीविका सखी कहती हैं। जी हाँ दीदी, आजीविका सखी कहलाती हैं। फार्म आजीविका सखी के बारे में जी हाँ आज हम परिचय देंगे आप सभी को। गतिविधि के बेहतर क्रियान्वयन के लिए फार्म आजीविका सखी अपने गांव और ज़रूरत पड़ने पर आसपास के गांव में महिला किसान को बेहतर कृषि एवं पशु पद्धतियों पर सहयोग एवं उसके विस्तार के लिए सेवा प्रदान करेंगी। फार्म आजीविका कैडर एक प्रशिक्षित सीआरपी कैडर होगा जो महिला किसानों, पशुपालकों एवं फार्म उद्यमियों को संबंधित कार्यों में स्थिरता प्रदान करने एवं उन्हें विकसित करने में सहयोग देगा। साथ ही वह उन्हें संबंधित कार्य क्षेत्र से जुड़ी जानकारी जैसे मिशन कार्यक्रम, सरकारी स्कीम, अग्रिम तकनीक, बाजार की प्रवृत्ति, व्यापार करने के तरीके इत्यादि से अवगत कराएंगी। फार्म आजीविका कैडर के सहयोग से हम अपनी गरीब महिलाओं को समय पर आवश्यक सूचना एवं जानकारी प्रदान कर सकेंगे। साथ ही दीदी उनको अपने संबंधित कार्यों में होने वाली परेशानियों से भी बचा सकेंगी। ये जानते हैं दीदी कि पात्रता एवं मानदंड, वह उसी गांव की स्वयं सहायता समूह की सदस्य होनी चाहिए।
फार्म आजीविका सखी की शैक्षिक योग्यता न्यूनतम दसवीं बारहवीं कक्षा पास होनी चाहिए। वह अपने गांव में कृषि एवं पशु से संबंधित कार्यों का अनुभव व रुचि रखती हो एवं उत्पादन क्षेत्र में सबसे अच्छी किसान होनी चाहिए। चयन की जाने वाली फार्म आजीविका सखी के पास अच्छा संचार प्रसार कौशल होना चाहिए। साथ ही वह एक अच्छी प्रेरक होनी चाहिए। वह पढ़ने और लिखने में सक्षम होनी चाहिए। चयन की जाने वाली कृषि सखी के पास बुनियादी संख्यात्मक कौशल होने चाहिए। चयन की जाने वाली फार्म आजीविका सखी को ग्राम में स्थानीय भ्रमण करने हेतु कोई बाधा नहीं होनी चाहिए। इस इन सब बातों को दीदी आप लोग ध्यान में ज़रूर रखिएगा अगर आप आजीविका सखी बनना चाहती हैं तो। वह परियोजना के वीवो, सीएलएफ, बीएलएफ द्वारा आयोजित प्रशिक्षण प्रदर्शन राज्य के भीतर बाहर में भाग लेने के लिए तैयार होनी चाहिए। उसमें समुदाय में किसी भी जागरूकता कार्यक्रम को आयोजित करने की क्षमता चाहिए। चयन की जाने वाली फार्म आजीविका सखी की अधिकतम आयु सीमा 45 वर्ष से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। आइए दीदी अब जानते हैं भूमिकाएं एवं उत्तरदायित्व आजीविका सखी के। जी हाँ, अपने गांव से चुनी गई महिला किसानों के लिए हर महीने कृषि एवं पशु पाठशाला आयोजित करना। ऋतु आधारित कृषि एवं पशु गतिविधियों के लिए योजना तैयार एवं फसल के विभिन्न चरणों में सशक्त कृषि तकनीकों के बारे में किसानों को मार्गदर्शन प्रदान करना। प्रत्येक महिला किसान उत्पादक सदस्य के अनुसार आवश्यक जानकारी एकत्रित करना, उनकी प्रोफाइलिंग करना, विवरण एकत्र करना, भूमि, वार्षिक वर्षा, फसल और उत्पादकता पैटर्न, पानी की उपलब्धता, सिंचाई स्रोत, मिट्टी की उर्वरकता, घरेलू जानकारी, वैकल्पिक आय स्रोत, विपणन और बुनियादी सुविधाओं इत्यादि के बारे में जानकारी रखना।
बेहतर प्रथाओं के विभिन्न चरणों का प्रदर्शन करना। उपज मूल्यांकन का प्रशिक्षण प्रदान करना। कृषि आधारित गतिविधियों के लिए इनपुट की मांग को बढ़ाने और समय पर आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए आपूर्तिकर्ताओं के साथ जुड़ने में सहायता प्रदान करना। किसानों को कृषि पाठशाला में सिखाई गई गतिविधियों को अपनाने हेतु ग्राम संगठन अथवा समूह से ऋण का लाभ उठाने में सहायता करना। मूल्य श्रृंखला वैल्यू चैन बनाने में सहायता करेंगी। महिला किसानों के लिए फसल बीमा सुरक्षा की सुविधा उपलब्ध कराना। कृषि पदस्थ महिला किसान व्यक्तिगत रजिस्टर और कृषि भी, जी हाँ, और किसी भी अन्य रजिस्टरों के लिए निर्धारित प्रारूप में सभी रिकॉर्ड रखने के लिए जो समय के दौरान वीवो द्वारा निर्धारित किया जाएगा, जिले के भीतर और बाहर एक्सपोजर यात्रा में सहायता प्रदान करना। ग्राम संगठन द्वारा दिया गया कृषि से संबंधित कोई भी अन्य कार्य करना। प्रत्येक महिला किसान उत्पादक सदस्य के अनुसार आवश्यक जानकारी एकत्र करना एवं पशु संबंधित आंकड़ों जैसे पशु आबादी, मवेशियों के प्रकार, दूध उपज, रोग आदि पर नवीनतम जानकारी प्रदान करना। मुख्य रूप से वंचित वर्ग को पशु आधारित आजीविका गतिविधि को अपनाने के लिए प्रेरित करना। ग्राम पंचायत के व्यक्तियों के साथ चर्चा करना एवं पशुओं के लिए गाँव में उपलब्ध संसाधनों का पता लगाना। वह मुर्गी, बकरी, गाय, भैंस, सुअर, डेयरी आदि से संबंधित इंटरप्राइजेज का पता लगाएँगी। वह प्रशिक्षण, पशुधन प्रचार और प्रबंधन प्रदान करेंगी। वह तकनीकी एजेंसी के समर्थन के माध्यम से पशुओं के पालन के लिए टीकाकरण, डिवॉर्मिंग और बुनियादी प्रबंधन पद्धतियों में सहायता प्रदान करेंगी। वह दीदी, वह मृत्यु दर, जन्म दर आदि का रिकॉर्ड और नियमित आधार पर किसानों के कार्ड में दस्तावेज एकत्र करेंगी। वह सामूहिक पालन पर काम करेंगी। मुख्य श्रृंखला और विपणन के साथ जुड़ने में सहायता करेंगी। वह जिले के भीतर और बाहर जोखिम यात्रा में सहायता करेंगी।
वह निर्माता समूह के गठन में समर्थन करेंगे। वह पशुपालकों को पशुधन बीमा में आवश्यक सहायता करेंगी। आइए दीदी अब जानते हैं मानदेय एवं भुगतान। जी हाँ, कृषि आधारित कार्यों के अनुसार फार्म आजीविका सखी को कृषि पाठशाला के माध्यम से सतत कृषि पद्धतियों, मुख्य फसलों में बीज शोधन, श्री विधि प्रेरणा पोषण वाटिका, पोषण वाटिका, बोरी बगीचा, बकार्ड किचन गार्डन, जैविक दवाएं व खाद, वर्मी कंपोस्ट, नाडेप, संरक्षित खेती, जीरो जुताई, आच्छादन व फसल चक्र आदि पर प्रशिक्षण करने पर दो सौ रुपये प्रति पाठशाला प्रति माह दिया जाएगा। कृषि पाठशाला में कम से कम दस महिला किसानों का होना अनिवार्य है एवं भुगतान हेतु पाठशाला की फोटोग्राफ संबंधित विवरण एवं समीक्षा के पश्चात किया जाएगा। फार्म आजीविका सखी को प्रति फसल ऋतु से सतत कृषि, जी हाँ, कृषि पद्धतियों, मुख्य फसलों में श्री विधि बीज शोधन सहित संरक्षित खेती, जीरो जुताई, आच्छादन व फसल चक्र पर फसल खेत प्लांट विकसित कराने पर प्रति परिवार, ध्यान दें, प्रति परिवार सौ रुपये दिया जाएगा। श्री विधि प्लांट व संरक्षित खेती प्लांट, जीरो जोताई, आच्छादन व फसल चक्र के रख रखाव हेतु पच्चीस रुपये प्रति परिवार माह दिया जाएगा। प्रत्येक घर पीपीओ प्रेरणा पोषण वाटिका के निर्माण हेतु ढाई सौ रुपये दिए जाएंगे। प्रति घर पीपीओ प्रेरणा पोषण वाटिका के रख रखाव के लिए कृषि सखी को दस रुपये प्रति माह दिए जाएंगे। प्रति घर बैयार्ड किचन गार्डन विकसित कराने पर पचास रुपया दिया जाएगा। प्रति घर बैकयार्ड किचन गार्डन के रखरखाव के लिए कृषि सखी को पाँच रुपये प्रति माह दिया जाएगा। प्रति घर वर्मी कंपोस्ट यूनिट मनरेगा मानक के आधार पर निर्माण हेतु रुपये तीन सौ प्रति माह ग्राम संगठन के सत्यापन के पश्चात भुगतान किया जाएगा। प्रति घर नाडेप कंपोस्ट यूनिट मनरेगा मानक के आधार पर निर्माण हेतु दो सौ रुपये ग्राम संगठन के सत्यापन के पश्चात भुगतान किया जाएगा। मिट्टी के जांच कराने पर प्रति किसान बीस ग्राम संगठन के सत्यापन के पश्चात भुगतान किया जाएगा। मृद जांच किए जाने पर परिवार महिला किसान की लिस्ट ग्राम संगठन बीएमएमयू को जमा की जाएगी।
प्रति महिला किसान द्वारा जैविक कीटनाशक बनवाने पर दस रुपये प्रति माह भुगतान किया जाएगा। प्रति महिला किसान की प्रति फसल ऋतु में फसल का बीमा करवाने पर पचास रुपया भुगतान किया जाएगा। प्रति महिला किसान का पूर्ण प्रोफाइल आधारित, जी हाँ, आधारीय जानकारी भरने पर तीस रुपया भुगतान किया जाएगा। प्रोफाइल प्रति फसल ऋतु या वर्ष में आवश्यकता अनुसार भरी जाएगी। प्रति महिला किसान का बेसिक प्रोफाइल आधारीय जानकारी भरने पर रुपये दस का भुगतान किया जाएगा। मानदेय एवं भुगतान की ओर देय धनराशि, जी हाँ, प्रति पशु प्रति माह दस रुपया, प्रति पशु प्रति माह पचास रुपया, प्रति पशु प्रति माह बीस रुपया, प्रति किसान प्रति माह पाँच रुपया, प्रति किसान प्रति माह पाँच रुपया, प्रति किसान प्रति माह दस रुपया, प्रति पशु प्रति पाँच रुपया, तीन लोन प्र प्रति माह दो सौ रुपये, प्रति बाड़ा घर प्रति रुपये पचास, प्रति पाठशाला दो सौ रुपये, प्रति महिला किसान तीस रुपये, प्रति महिला किसान प्रति माह दस रुपये। चलिए दीदी, आज के वीडियो में बस इतना ही। इससे ज़्यादा जानकारी देने के लिए आपको फिर हमारे वीडियो का इंतज़ार करना होगा और लाइक सब्सक्राइब करना होगा। तो चलिए दीदी, आज के वीडियो में बस इतना ही। जाते जाते एक बार फिर करना चाहूँगी कि इस वीडियो को जो भी हमारी दीदी देख रही हैं, अगर आप ग्रामीण इलाके से हैं दीदी तो आपके लिए Prerana tv Channel है। अगर आप शहर में रहती हैं, जी हाँ, अगर आप नगर पालिका के अंतर्गत आती हैं तो आपके लिए हमारा दूसरा चैनल है Prerana tv Channel शहरी। आप सभी से निवेदन है कि अगर आप शहर में रहती हैं तो आप हमारे दूसरे चैनल preranatvchannel शहरी को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद। जय आजीविका।